नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो RRB NTPC के बारे में बच्चे काफ़ी पूछ रहे थे कि सर एनटीपीसी के तहत कौन-कौन सी वैकेंसी आती है, इसमें क्या एलिजिबिलिटी होती है, कौन-कौन से लोग भर सकते हैं, इन सभी के बारे में मैं बताऊंगा कि आखिर जो एनटीपीसी आने वाला है, एक सबसे बहुत अच्छा काम ये किया गया है रेलवे के द्वारा कि अब हर साल भर्ती आएगी। अब आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा पाँच सौ पाँच साल छः साल कि उसके बाद भर्ती आएगी, फिर ज्वाइनिंग लेते लेते काफ़ी समय हो जाता था, कई बच्चे इसी बीच में ओवर एज हो जाते थे। तो उन्होंने एक काम बहुत सही किया है कि हर साल कुछ जो भी वैकेंसी उनके पास होंगी वो वैकेंसी देंगे। तो एक बार जो चैनल पे नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जो भी बच्चे नए हैं और जानना चाहते हैं कि आखिर एनटीपीसी होता क्या है, इसके अंदर कौन कौन सी भर्ती आती है, रेलवे में आप कैसे इसमें जॉब पा सकते हो, वो मैं आपको बताऊंगा। जो बच्चे एएलपी की और टेक्नीशियन की तैयारी करना चाहते हैं, आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लें या live dot Pariksha plus dot O R G पे जाएंगे तो वहां आपका आरआरबी एएलपी और टेक्नीशियन का एक बैच चल रहा है जो चार सौ निन्यानवे में आपको पूरा फुल कोर्स कराया जाएगा। एनटीपीसी का भी बैच अगले सप्ताह में आ जाएगा, तो जो बच्चे एनटीपीसी की भी तैयारी करना चाहते हैं वो वहां से जुड़ सकते हैं। ऑलमोस्ट आप यहाँ पे जो syllabus आप पढ़ते हो सेम चीज आपकी रीजनिंग, मैथ, जीएस वही आपका पूरा रहता है, सेम चीजें रहती हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि आखिर ये जो एनटीपीसी है इसके अंदर कौन-कौन सी भर्ती आती है, कितनी भर्ती आएगी इसमें और एग्जाम कब होगा, ठीक है, इन सभी बातों पर हम डिस्कशन करेंगे। चलिए अगर बात करें यहां पर सबसे पहला कि कब आएगी भर्ती आपकी, तो भर्ती कब आएगी तो आपको एक नोटिस, एक कैलेंडर आपको दिया गया था आरआरबी के द्वारा, यहां पर देख लीजिएगा। आरआरबी का अभी जो चल रहा है कि जनवरी से मार्च तक की बात की गई थी एएलपी की, और एएलपी का अगर हम बात करें तो इसका जो सीबीटी वन है, एग्जाम जो कराया जाएगा वो जून में कराया जाएगा, ऑलमोस्ट जून से अगस्त के बीच में आपका कराया जाएगा, ये बोला गया है, ठीक है। यही आपका कहीं ना कहीं ये कहा गया है कि जून से अगस्त तक आपके कहीं ना कहीं इसके एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जून और अगस्त के बीच में, जून से लेकर अगस्त में कभी भी कराया जा सकता है ये, और सीबीटी टू सितंबर में कराया जाएगा। तो सीबीटी वन इनके बीच में होगा, जून से अगस्त के बीच में, तो जून से अगस्त के बीच में होगा। उसी समय आपका यहाँ अप्रैल और जून के बीच में आपकी टेक्नीशियंस आएगी। टेक्नीशियन जो है, जब इसकी NOTIFICATION, ये NOTIFICATION डेट दिया गया है, एग्जाम डेट सिर्फ एएलपी का आया हुआ है, वो आप चेक कर सकते हैं, वेबसाइट पर भी दिया गया है। अब यहां पर देख रहे हैं ये आपके एनटीपीसी का है, इतना जो है ये आपका एनटीपीसी का है कि एनटीपीसी में कौन-कौन से POST हैं वो मैं भी बताऊंगा।
Non technical popular category graduate level चार पांच छह होते हैं, इनके आपके चार पांच छह के ग्रेजुएट लेवल की भर्ती आती है और एक आपकी टेंथ प्लस टू पे आती है, अंडर ग्रेजुएट पे आती है। तो दो आपके इसमें भर्तियां आती हैं, जब दोनों आती हैं साथ में तो ये आपके जो लेवल टू और लेवल थ्री की जॉब होती है। बाकी ये जूनियर इंजीनियर ये अलग आता है, ये एनटीपीसी के अंदर ये दो चीजें आती हैं, ये ध्यान रखिएगा। एनटीपीसी के अंदर ये दो आते हैं, ग्रेजुएट वाले और अंडर ग्रेजुएट वाले। इनमें कौन-कौन से पद होते हैं चलिए देख लें। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये जुलाई और सितंबर में इसका NOTIFICATION आपको देखने को मिलेगा, तो एग्जाम कब तक हो सकता है? तो एग्जाम ये मान के चलिए, यहां मार्च के बाद देख रहे हो, मार्च के बाद अप्रैल मई जून, ठीक है, जून से अगस्त बोला है ना, तो आप ये कह सकते हो सितंबर के बाद अक्टूबर नवंबर दिसंबर से आप कह सकते हो, दिसंबर से लेकर फरवरी के बीच में 2025 तक, ये दिसंबर 2024 से फरवरी 2025 के बीच में आपके कंडक्ट कराए जा सकते हैं इसके एग्जाम, एक अनुमान था जैसे आपके कैलेंडर चल रहे हैं। उसके बाद से जैसे ही होगा फिर आपके लेवल वन वाली ये जॉब आ जाएंगी, ये ध्यान रखिएगा रेलवे में। तो एक अच्छा रिदम बन जाएगा, हर साल आएगा ही आएगा और ऐसे ही कैलेंडर आपका रिपीट होता रहेगा। तो अगर हम बात करें कि एनटीपीसी में कौन-कौन से कितने पद आएंगे, तो 2019 की बात करें कि पद POST कितने होंगे, जो मैंने आपको बताया कितने पद आ सकते हैं। देखो टेन प्लस टू का जो POST था 2019 में वो 10,628 पद था, ग्रेजुएशन के चौबीस सौ, चौबीस हजार छह सौ उनचास पद थे, ठीक है। तो ओवरऑल 35,277 पद आए थे 2019 में, ठीक। लेकिन इस बार आप देख रहे हो कि एएलपी में भी नंबर ऑफ वैकेंसी कम है, क्योंकि अगर हम 18 के कंपैरिजन में एएलपी की वैकेंसी देखें तो 17,000 समथिंग वैकेंसी थी और आज के समय में 5,000 प्लस आपकी वैकेंसी है, ये ध्यान रखिएगा। तो वन थर्ड के आसपास वैकेंसी आपकी आ रही है कहीं ना कहीं। तो अगर, क्योंकि हर साल इनको भर्ती कराना है तो रखे तो रहेंगे भर्ती, इनके पास वैकेंसी है लेकिन देंगे नहीं, ये इन्होंने कहा है कि हम एनुअल टर्म पे चलेंगे। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो नंबर ऑफ POST 10 से 11,000 भर्ती आएगी, ज्यादा तो नहीं आएगी, हम कह रहे हैं कि जैसे आई थी आपके इतने पद पे आने के चांसेस हैं, ये ध्यान रखिएगा। 10 से 11,000 पद पे एनटीपीसी की भर्ती आपको देखने को मिलेगी। कौन कौन से पद होंगे और एज क्या होगा, इन सब पर मेडिकल क्या होगा, मैं अलग से भी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन ये ध्यान रखिए पहले कि एक आपका आता है अंडर ग्रेजुएट वाला, मतलब आप टेन प्लस टू लेवल पे है, ट्वेल्थ लेवल की क्वालिफिकेशन पे आपके आते हैं, वो 18 से 30 साल होता है इसका एज। लेकिन अभी क्या किया गया है, अभी 3 साल का रिलैक्सेशन सभी भर्ती में दिया गया है, तो इसमें भी दिया जाएगा। तो जनरल तो 18 से 33 जाएगा, बाकी आपके जो हैं ओबीसी में और एससी एसटी में जो छूट मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से आपके सेंट्रल में, वो तो काउंट होगा ही काउंट होगा आपका, ये ध्यान रखिएगा। तो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की जॉब आती है। अब यहां पर मेडिकल लेवल आपका सी टू मांगा हुआ है। सी टू मतलब होता है आपका क्या, C2 का मतलब सबसे एकदम आगा छह बाई बारह, छह बाई बारह आपका अगर है विजन तभी भी आप भर सकते हो विद और विदाउट ग्लास, मतलब इसमें आपका लेजर चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। लेजर आप करा भी चुके हो तो इसमें इसके लिए दिक्कत नहीं होगा। मतलब टाइपिस्ट के लिए आपको आंखों का बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है, आप फिजिकली फिट रहो, आंख पे चश्मा भी लगाते हो तो चल जाएगा, ठीक है। और भी छह बाई बारह तक का यहां पर दिया गया है। अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, ठीक है, यहां पर आपका सी टू मांगा है, सेम आपका मेडिकल कंडीशन यहां तक। इन तीनों पद के लिए जिनके भी चश्मा भी लगते हैं वो घबराइए मत, आराम से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। जूनियर टाइम कीपर है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, और ये आप देख सकते हो इनिशियल पे आपका यहां पर दिया गया है, ये आपके लेवल दिखा गया, लेवल टू का है ये यहां तक। उसके बाद से ट्रेन क्लर्क है, इसमें आपका ए थ्री मांगा है, ए थ्री मांगा है। ये ध्यान रखिएगा कि यहां पर जो आंख की आंख होनी चाहिए छह by nine, six by nine, A three का मतलब यहां पर ए थ्री नहीं, ए थ्री में आपका सिक्स बाई नाइन जो होगा वो विद और विदाउट ग्लास होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। एक आपका आता है ए टू जिसमें आपका बिना ग्लास के सिक्स बाई नाइन होना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखिए। और मेडिकल मैं बता दूंगा कि किसमें क्या होता है, वो अलग से मैं वीडियो लेकर आऊंगा। कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, यहां पर देखो बी टू आपका वो मांगा है, तो ये पद तो आपके टेन प्लस टू लेवल पे है, मतलब बारह की आहारता चाहिए। अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो आप ये POST जो है भर सकते हैं। कौन कौन भर सकता है फॉर्म की एक वीडियो बनाई गई है, आप उस पर जाके इसी इसके डिस्क्रिप्शन पे जाके देख सकते हैं। उसमें पूरा डिटेल में मेडिकल के बारे में भी बताया गया है और क्वालिफिकेशन के बारे में भी बताया गया है। अभी आप पद देख लो कि ये आपके ऑलमोस्ट क्लर्कियल लेवल के जो पद होते हैं वो टेन प्लस टू पे आते हैं, ठीक है। क्लर्कियल लेवल वाले जो पद हैं वो टेन प्लस टू पे हैं। उसके बाद से आपका ग्रेजुएट लेवल के POST बनते हैं, ठीक है। यहां पर आपको क्या चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए जब ग्रेजुएट लेवल है तो। यहां 18 से 33 साल आपकी उम्र होती है और तीन साल तो आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, रिलैक्सेशन मिलेगा जो आपको दिया गया है हर एक उसमें। यहां पर आप देखेंगे तो ट्रैफिक असिस्टेंट, गुड्स गार्ड जो होते हैं आपके, देखिए यहां पर ग्रेजुएट के लिए आपको पद दिया गया है, तो यहां ए टू है। यहां पे जो आंखों का अगर मैं बात करूं बहुत ज्यादा नहीं लिया जाएगा, ये वाले जो होते हैं ग्लास तो आपके अगर हम बात करें बी टू में लगने लगता है, ए टू में ग्लास नहीं चाहिए, लेकिन बी टू में आपको ग्लास है, मतलब एलिजिबल माना जाता है कि आप अगर ग्लास के साथ हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ग्लास आपका चलेगा, मतलब चश्मा आपका चलेगा। किसमें किसमें चलता है, बी टू में चलता है, सी टू में चलता है, ठीक है, ए टू में नहीं। यहां पर ट्रैफिक असिस्टेंट है, गुड्स गार्ड है, senior commercial cum ticket clerk है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है। ये देखिए अब ये सीनियर हो गए, उस उधर जो था वो सिंपल टाइप आपके क्या थे, क्लर्क लेवल का था, और ये उसी में सीनियर आपके कहलाएंगे। जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट, है ना, और typist cum typist, senior time keeper, commercial apprentice, station master. ये पद बहुत जबरदस्त होता है स्टेशन मास्टर का, ठीक है। बस बढ़िया स्टेशन मतलब लोड भी रहता है। मैं सबकी जॉब प्रोफाइल पे भी एक एक वीडियो बनाऊंगा, जो अच्छे जॉब प्रोफाइल्स हैं उन पर मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो यहां पर ये देखिए जो भी पद थे इन्हीं के सीनियर आपके ग्रेजुएट में आपको देखने को मिलेंगे। यहां पर देखिए ट्रैफिक असिस्टेंट, गुड्स गार्ड, यहां टोटल आठ पद होते हैं। कितने? आठ। और यहां पर आप देखोगे तो पांच पदों पे भर्ती आई थी, ठीक। तो तीन पद इसमें एक्स्ट्रा है। तो वही मैं बोला हूं कि अगर भर्ती आती तो दस से ग्यारह हजार के लिए आएगी। तो आज से ही आपको रणभूमि उसकी तैयार कर लेनी है कि कैसे हमें तैयारी करना है। और एज भी आपको इस, इस साल तीन साल की छूट भी दी गई है, तो तैंतीस से तीन अगर इसमें बोलो तो छत्तीस तक आप एलिजिबल रहोगे इन जनरल अगर हम बात करें तो, ठीक है। तो एनटीपीसी के लिए जो लोग भी एलिजिबल हैं, कुछ भी ऐसी आहारता नहीं है, बस ये मेडिकल वाला है, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि कितना पावर चाहिए, कितना पावर नहीं चाहिए, किसमें चश्मा। देखो मैंने बताया कि बी टू सी टू में आपको चश्मा के साथ हो चल जाएगा, ए टू में थोड़ा चश्मा के साथ नहीं हो, लेकिन हाँ विजन इसका में ए वन, ए वन जो होता है छह बाई छह होता है, लेकिन ए टू में आपका सिक्स बाई नाइन भी है तो चल जाता है, ये ध्यान रखिएगा बिना चश्मे के, ये ठीक है। तो उसके बारे में मैं डिटेल बताऊंगा, अगर कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि ये भर्ती कब आएगी, तो भर्ती कब आएगी ये ध्यान रखिए, भर्ती आपकी आने वाला NOTIFICATION आपका कब आएगा, तो NOTIFICATION आपको पता चल गया कि भैया ये आपके सितम आपके जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में NOTIFICATION आपको जून से लेकर सितंबर के बीच में आ सकता है, जुलाई से सितंबर के बीच में आपका आ सकता है कभी भी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जुलाई से सितंबर के बीच में आपका ये NOTIFICATION आपको देखने को मिलेगा। अब पदों की संख्या, नंबर ऑफ POST की बात करें तो ज्यादा अपेक्षा मत रखिएगा, दस से ग्यारह हजार के आसपास रखिएगा कि पदों की संख्या दस से ग्यारह हजार होगी। और एग्जाम डेट की अगर हम बात करें कि एग्जाम डेट आपका कब होगा, इसका कितना समय मिलेगा, तो इतना मान के चलिए कि दिसंबर से आप मान के चलिए दिसंबर चौबीस से लेकर आपके फरवरी पच्चीस के बीच में इसका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम होते हैं, कैसे कैसे क्या होगा पैटर्न सिलेक्शन, ये मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, वहां पे आप देख सकते हैं। तो अगर कोई दुविधा हो, कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से। तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।